नमस्कार मैं मंदीप हूँ और मैं एक पत्रकार हूँ पेशे से और मैं कल सिंगू मौर्चे पर जो किसान मज़ूर संगर्स कमीटी है उसके स्टेज पर था जब धंगाईयों ने स्टेज के वह ऑपर हमला किया और उस टाइम पे मैंने जो देखा वो मैं आपके आगे बताना जा रहा हूं, असल में 50-68 लोगों का एक गूरूप आता है जो तिरंग्य लेकर आता है ह। और वो किसानों के उपर किसानों को पहले गालियां देने लग जाता है और कहता है कि उठकर यहां से भागो तुम्हें सबक सिखाते हैं और वो फिर पत्राव करने लग जाता है और पुलिस वो 58 थे लेकिन पुलिस चार से पांच जार पुलिस वाले कल थे और लगातार त्रंगा उन्होंने आत्यों में पकड़ा हुआ और एक पेट्रोल बस भी की कोशिश करते हैं तो यह सब हो रहा था तो अभी जिन लोगों ने वो हमला किया है वो लोग उन लोगों की जो आइडेंटिटी है वो भी सामने आ गई है और साथ में दिल्ली पुलिस का रोल भी मैं आपको दिखाऊंगा और साथ में जो मीडिया ने आज रिपोर्ट किया एक बारों में वो भी मैं आपको बताऊंगों जो खासा दुख हो रहा है देखके पहली बार होगा कि मतलब हुआ कुछ हो रहा है और रिपोर्ट बिल्कुल उसके उलट कर रहे हैं और बहुत सारे जो वहां पर पत्तरकार जिनको हम जानते जो अच्छे पत्तरकार हैं वो अब ही बेसिकली जो यह हमला किया था उसमें जो फोटोएं आ रही हैं और जो मैंने रात बर देखा कि कौन लोग थे उन लोग जो पहले आए आतों में तरंगे लेकर किसानों को गालियां दे रहे थे और उनके पर पत्तराव किया उसकी मैं कुछ फोटोज आपको दिखा आप यह एक हैं परदीफ खत्तरी भूले दार अपने आपको लिखतेयों फेशबूक पर अपने आपको बांप yol कन्वीनर बताते हैं अपने अपको यह aye के साथ दिख रहे जो दो उपर ऐरो लगा हूए ऐसे ही इनकी फेस्बूक प्रोफाइल है परदीफ खत घटोले जिला परबारी नोन खुद लिखा हुआ है ये प्रोफाइल भी मैं आपको चेक करवाँगा पूरी फेस्बूक की इनकी ये देखिए ये कल दंगाईयों में थे ये आप सकल मैच कर लीजिए ये ये जो इनसान है ये कल दंगे में खड़ा है और ये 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 देखिए ये यही इनसान है अब इसकी प्रोफाइल मैं आपको दिखाना चाहूंगा इस आदमी की इसकी फेस्बूक प्रोफाइल मैंने खोल रखी है फेस्बूक पे आप देखेंगे तो एक अंकित सर्मा नाम के इनसान ने कल गए हुए की इसकी वीडियो भी पोस्ट कर रखिए जो ज यह देख लिजे कि यह कह रहा है कि कौन इनका साथ देगा यह इसकी आप प्रोफाइल चेक करेंगे तो इसकी प्रोफाइल पे खूब दिख जाएगा कि यह कौन सी परदीप खत्री ठोलेदार और यह बीजेपी का गंतन तरदिवस की बदाई दे रहा है तो यह जो बीजे पी का आदमी है परदीप खत्री ठोलेदार यह कल वहां पर किसानों के उपर पत्थराव कर रहा था दूसरा नाम दूसरा है जो यह अमन डबास है और यह अमन डबास बवाना से है इनकी पत्नी यह भी बीजेपी में है मिच्छा के साथ इसकी फोटो है इसकी मैं ओर फोट तो है यह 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 ख़डा और यह मीच छाहति दोनों किसले लोगों ने निकाल के और ये मंडला देक्स है आपको मैं बताओं पिका किसानों ने फोटो निकाल के चलाएं भी है और जो यह अमनदबास एक वह बंबात कर रहें य ही विकल प्त्राव करा था मैंने खुद अपनी आखों से इसको देखा है पत्राव करते हुए और ये जैसे चुकि मैं इन गाउं से जुड़ा हुआ हूँ तो दिली पुलिस 26 तारिक को जो यूथ है वो जो रूट था सरकारी जो दिली पुलिस ने दिया था उसके उपर नहीं जाना चाहरा था उसका ए और दिली पुलिस इनका साथ दे रही थी ऐसा जहें बहुत सारे बवाना के लोगों ने भी बताया उनकी वीडिएयोज मैं मैं आपको जारी करूँए जो बवाना के लोग के बता रहे हैं और इसको बालो feder के बुरी तरीके से पीटा है। तो उस वीडियो में आप देखेंगे जो पत्राव करने वाले थे वह भी इन सर्दार को कूट रहे हैं यह यह वोलेंटियर था इसको खीच के इसके हाथ में तलवार थी जो ऐसे चो तलवार नहीं बेसिकली जो यह अमरिदारी सिक था तो तलवार कह लेजिए किरपान कह चो इसको खीच के लेके आ रहा है अलिपूर वाला जिसके आथ में चोट लगी है तो खीच के लेके आ रहा है तो उसके आथ में चोट लगती है और इसको खीच के दंगाईयों को सोब दे रहा है दंगाई इसको पीट रहे हैं इस लड़के को और प्लिस वाले बहुत देख के देखु यह पत्राव कर रहे ही यह गुंडे आए और देखि यह जो पुलिस है यह मूखदरसक बन्के देख रही है बिलकुल कोई वो नहीं कर पत्राव करने दिन एक बार भी इन्होंने पुलिस ने रोका भी नहीं जबकि स्टेज से सवरण जो दैनिक जागरों ने रिपोर्ट किया builders of uda और देखें एस लड़की फोटो और देखें बैक्रांड में फोटो शोप करके पुछ को अटा दिया है और कुछ होरी लगा दिया है जबकि असली फोटो यह है देखे पुलिस यही पुलिस है यह पुलिस कड़ी है और दैनिक जागरण ने जो फोटो लगाई है फोटोशोप करके यह देखे कोई पुलिस नहीं है क्रोप करके और इधर से इधर जो पुलिस दिखरी थी उसमें यह वो अटा दी है तो बेसिकल है दैनिक जागरंड के अपनी पोल सी है रिपोर्ट करने की चीजों की पर यह वा अब मैं उस सरदार की वीडियो दिखाता हूं जिसको पुलिस वाड़ों ने बुरी तरीके से यह खबर इंडिया चैनल है यह है तो संगी चैनल लेकिन मैं आपको एक बार इस पर जो वीडिय यह देखे बालों से पकड़ा हुआ है देखे बालों से और यह देखे नंगा खरता इनको और इसको जिपसी में ठूशने की कोशिस कर रही है और इसको अब स्थानी आएंगे देखना जो इसके उपर देखे और जो यह खबर इंडिया चैनल है इसकी कमेंटरी तो मतलब समय इसके रही है बालों से खीचते हुए और इसको इसको पीठ रही है और लोकल जो बनके आए हैं रही हैं टो चानिसक आ पर आकर्म रही है यह देखिए आप देख सकते हैं कि यहां पर एक इंसान के लिए 50 पुलिस वाले रोखने में लगे हुए पर रुखने के नाम नहीं ले रहा है यह देखिए लोकल आपको देख जाएंगे देखिए यह लोकल इसको मार रहे हैं पुरा यह बालों से पकड़ रखा है बालों इसको खुदी और यह इस इस लड़के को बुरी तरीके से गसीटती है और जो पुलिस इस बीच आसुगैस के गोले छोड़ती है और लाठी चार्ज करती है बैंकर किसानों के उपर मतलब मैं आखों से देख रहा हूं कि पुलिस धंगाईयों को कुछ नहीं कह रही है लेकिन किसानों के उपर लाठी चार्ज कर रही है उनको आसुगैस चोड़ रही है और जो यह वीजेपी के जो लोग हैं यह गालियां दे रहे हैं किसानों को और तिरंगे से भी महिलाओ महिलाओं के तेंट पर उसमें रजाईयों के इनों ने फिका अब सोच के देखें की महिलाओं के तेंट को इनों ने जलाने की कोशिस की की हैं अब ह dev i मेरा सिर्फ इतना है कि मीडिया क्या रिपोर्ट कर रहा है अभी तो खैर शांती है वहाँ पर किसान जूट गए है बहुत सारे और रियाना पंजाब से सपोर्ट आई है बहुत जादा लेकिन ये सवाल बनते हैं पुलिस की भूमीगा के उपर और अभी तक पुलिस ने उस ल के बाद अगर पुलिस नहीं बताती है कि यह कहां पर है और इसको फेश नहीं करती है तो फिर हम एबियस को और पस मूग करेंगे और सुप्रीम कोल्ट में जाएंगे पत्रकार लोग कठा होके जाएंगे क्योंकि हमने अपने आखों से देखा है पत्रकार है इसका मतलब य नहीं है कि हम हमारी कोई सामाजिक दाइत्यों नहीं है हमारा भी दाइत्यों है कि अगर किसी लड़के के उपर ब्रुटाल्टी हो रही है और अमाखों से देख रहे हैं तो हम फिर उसके उपर एक्शन ले हम एबियस को और पस मूग करेंगे सुप्रीम कोल्ट में मेरी और पत्रकार सातियों से बात हुई है कुछ वकीलों से बात हुई है अगर 24 गंटे में अब थोड़ी देर में तीन बजे 24 गंटे हो जाएंगे तीन बजे तक अगर दिल्ली पुलिस प्रेस कोंफरेंस करके इस सरदार जी का हाल नहीं बताती है तो फिर में MBS कोर्पस मूग करे हैं तो बेसिकली आप आपको यह समझना है कि मतलब यह दिखाए रही है बीजेपी कि स्थानिये लोग अमला कर रहे हैं जबकि ऐसा नहीं है बीजेपी के खुद लोग अमला कर रहे हैं और अगर उस दिन दिल्ली पुलिस के बताएवे रूट पे यह चले जाते बवाना की कि तरफ तो किसानों यह ट्रेक्टरों पर पैट्रोल बं मारने की पूरी तयारी थी खुद बवाना के लोगों ने मेरेको रिपोर्टे दी है और उसNew ने बताया हैं कि USB को आप लोगों sprechenैंदी उनको भी बताय कि बायी दिल्ली पुलिस के बताएवे रूट पे मताना वहां आप इसलिए रिंग रोड की किसान बार-बार डिमांड करे थे और रिंग रोड पर जाना चाहते थे तो यह एक एक कंक्रीट सी चीज है जो मैं जो मैं लगातार देख रहा हूं आपके साथ शेयर कर रहा हूं और कल किसान जिन किसानों के मतलब सर पूटे हैं उनके प्रेस चोटी मोटी इंजरी हैं जो मैं अभी तक गिन पाया हूं किसानों के तो और मैं किसी जो मेरा live देख रहे हैं ऐसे कोई human rights के उपर कोई साथी कोई काम करने वाले है human rights पहे या फिर कोई masters वगर कर रहा है को इस student है वो please जाके इनका documentation कर दे कि किन किसानों को क्या-क्या चोट कर सकता है तो पली जा गया है और सिंगू जो दिली में हैं जो वकील या फिर में राइट के साथ थी वह आ गया है और डोकुमेंटेशन करें बस आपका काम क्या है जो जिन जिन किसानों को बात चोट लगी है उनकी चोट उनके फोटो और उनके कहां क्या कैसे हुआ वो सारा कर लेंक बार यह जरूरी है ताकि कल को अगर हम इस ब्रूट्वालिटी के खिलाफ मूव करते हैं और साथ में जो साथ थी जिसको पुलिस लेके गई बुरी तरीके से जिसको मारा है गसीट गसीट के नंगा कर दिया था इसको तो इसको इसकी भी हमको जरूरत है इसके लिए सब्सक्राइब करने की जरूरत है जिससे हम पूछें दिलिपुलिस से कि यह कहां है मेरे इसाब से तीन बज़े तक टाइम देना चाहिए चोविस गंटे तीन बज़े तक हो जाएंगे दिलिपुलिस क्या क्या बताती है कहां है और अभी मैं अलिपूर जो से भी कॉंटेक देखना कोशिश करना हूँ मेरे फोन उठा नहीं रहे हैं मैं दुबारए इन से फोन करूँगा और उनकी बाइब इनका बर्जन बीदो लूँगा और साथ में ये भी पूछूँगा कि वह लड़का कहा है असल में हमें अपनी रिपोर्ट में लिखना है मुझे अपनी र पत्थर चला रहे हैं और अगर किसानों के उपर उनको बैक अप देने के लिए पुलिस आसुगैस छोड़ रही है ताकि किसानों की आँखों में जलन ओले लग जाए और यह पत्थर उनके उपर आराम से फैंक सके इसी वजह से इतने पचास के आसपास किसानों के सरों में च कोशिस कर बहुत सारी चीजें हम अभी लिखित में नहीं पेस कर पारें से लिए मैंने चोटा सा वीडियो बनाया जो रिपोता जो मैं लिख रहा हूं इस पूरे इंसिडेंट के उपर तो आप अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप आगे से आगे इसको शेयर कर दे ताकि जो पुलिस की जो बुटैलिटी है वो सामने आनी चाहिए और साथ में जिन दंगाईयों ने हमला किया किसानों के पर वो भी सामने आना चाहिए